नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं Defence Master में और मैं आज आपके लिए एक नया सेशन लेकर आया हूं। और इस सेशन में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो बहुत दिनों से यहाँ पर न्यूज़ में चल रहा है उसके बारे में हम यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं। और ये जो हमारा टॉपिक है ये इंडिया और नेपाल के बीच में एक रिलेशन के तौर पर भी आप यहाँ पर इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है, क्योंकि आप सभी को पता है कि इंडिया और नेपाल के बीच में जो रिलेशन है, ठीक है, ये लगातार यहाँ पर खराब होते जा रहे हैं, क्योंकि इस पर्टिकुलर इशू के ऊपर इन दोनों कंट्रीज के बीच में कोई बात यहाँ पर नहीं हो रही है। और नेपाल भी यहाँ पर अपनी जगह पर बिल्कुल फर्म है, वो जो यहाँ पर कह रहा है, ठीक है, उस चीज के ऊपर बिल्कुल अभी तक यहाँ पर कायम है, क्योंकि उसको यहाँ पर कहा जा सकता है कि यहाँ पर चाइना का भी सपोर्ट यहाँ पर मिल रहा है। तो इस पूरी क्लास में आज हम TreatyofSugauli के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि 1816 में यहाँ पर ऑफिशियली साइन हुई थी। और उस टाइम पीरियड पर क्योंकि हम इंडिपेंडेंट नहीं थे, ब्रिटिशर्स का यहाँ पर रूल था, तो उस टाइम पर ब्रिटिशर्स यहाँ पर थे, इसलिए इसको हम British India कहेंगे। और नेपाल के बीच में यहाँ पर ये साइन हुआ था। काला पानी का डिस्प्यूट क्या है, काली रिवर, महाकाली रिवर, मेची रिवर, ये सब चीजें मैं आपको बताने वाला हूं, जो कि आपके वेरियस एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। अब ये जो पूरा का पूरा मैटर है ये स्टार्ट कहां से हुआ? ये स्टार्ट हुआ अगस्त 2019 में। आप सभी को पता है कि अगस्त 2019 में जम्मू एंड कश्मीर में आर्टिकल 370 का एब्रोगेशन यहां पर आपको देखने को मिला। आर्टिकल 370 का जब यहां पर एब्रोगेशन हुआ तो हमने अपने मैप में कुछ चीजें जो थी वो यहां पर चेंज करी, ठीक है। और उसके बाद मानसरोवर जाने के लिए एक रास्ता भी हमने यहां पर बनाया, ठीक है। तो वो कंस्ट्रक्शन वर्क वगैरह देखकर, मैप वगैरह की लोकेशन वगैरह देखकर नेपाल ने यहाँ पर क्या क्लेम किया कि भाई भारत जो है वो नेपाल की टेरिटरी को यहाँ पर अपने हिस्से में यहाँ पर दिखा रहा है, ठीक है। तो उन्होंने भी ये क्लेम किया कि नहीं ये हमारा हिस्सा है। तो ये चीजें यहाँ पर आपको बताई गई। जैसे अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो ये है आपका नेपाल, ठीक है। तो अगर हम नेपाल को यहाँ पर देखते हैं तो ये चाइना का पार्ट आपको देखने को मिल रहा है, यहाँ पर ये सिक्किम हो गया, यहाँ पर ये आपका वेस्ट बंगाल हो गया, ठीक है, यहाँ पर आपका ये उत्तराखंड हो गया, फिर उसके बाद ये उत्तर प्रदेश हो गया और बिहार हो गया, ठीक है। तो ये पांच स्टेट हैं जो नेपाल के साथ आपके यहाँ पर बॉर्डर टच करते हैं, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, वेस्ट बंगाल एंड सिक्किम। नेपाल के साथ जो हमारी बॉर्डर को यहाँ पर सिक्योर करती है फोर्सेस, उसका नाम है एसएसबी, ठीक है। नेपाल और भूटान की जो बॉर्डर होती है इनको एसएसबी जो होता है वो यहाँ पर सिक्योर करता है। तो अब यहाँ पर क्या हुआ कि जो बेसिकली यहाँ पर बात बताई जा रही थी, जो मैंने आपको अभी थोड़ा सा बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन बताया, तो उसमें यहाँ पर क्या हुआ कि नेपाल ने क्लेम किया कि भाई on border route to Mansarovar ये गलत तरीके से यहाँ पर बनाया गया है, ये हमारे टेरिटरी में यहाँ पर बनाया गया है। तो इंडिया ने उसके इस क्लेम को यहाँ पर रिजेक्ट किया। इंडिया का कहना यह था कि जो आपने TreatyofSugauli यहाँ पर साइन करी थी आज से 200 साल पहले, उसके बेसिस पे ये जो एरिया है ये हमारा है।
नेपाल गवर्नमेंट ने ये कहा कि it has consistently maintain that as per the Sugauli treaty of 1816 all territories east of Kali Mahakali river, जो ये काली रिवर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, ठीक है, अभी आगे मैप में मैं आपको और अच्छी तरीके से दिखाऊँगा। तो यहाँ पर क्या हुआ कि इसके तहत जो लिम्पियाधुरा है, काला पानी है और लिपुलेख, ये किसको बिलोंग करते हैं? ये नेपाल को बिलोंग करते हैं, ठीक है। ये तीनों जगह का नाम आपको याद रहना चाहिए, ये आपके एग्जामिनेशन में भी पूछा जा सकता है। तो लिम्पियाधुरा हो गया, काला पानी हो गया, लिपुलेख, ये किसको बिलोंग करता है? नेपाल को बिलोंग करता है। और this claim has been made known to the Indian government, ये यहाँ पर नेपाल की तरफ से कहा गया, ठीक है, कि भाई भारत जो है, भारत बोलता है कि लिम्पियाधुरा, काला पानी, लिपुलेख जो है हमको बिलोंग करता है TreatyofSugauli के थ्रू, और जो नेपाल कहता है वो कहता है ये हमें बिलोंग करता है। तो कहीं ना कहीं ये जो ट्रीटी यहाँ पर सुगौली की हुई है 1816 में, है ना, इसमें कुछ क्वेश्चन मार्क निकलकर सामने आ रहा है। मतलब उस टाइम पर ब्रिटिशर्स ने किस तरीके से, है ना, जो आपका एरिया मार्केटेड होना चाहिए वो किस तरीके से यहाँ पर किया, तो कुछ ना कुछ यहाँ पर दोनों कंट्रीज के बीच में कंफ्यूजन आपको यहाँ पर देखने को मिली और इसी वजह से ये प्रॉब्लम यहाँ पर क्रिएट हो रही है। तो क्या प्रॉब्लम थी, पूरा हिस्ट्री मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ, किस किस तरीके से यहाँ पर वॉर हुए, है ना, और ये इसको TreatyofSugauli ही क्यों कहा जाता है, ये सब चीजें हम इस पर्टिकुलर सेशन में यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये हमारा एक कोर्स है आपके अपकमिंग वेरियस डिफेंस एग्जामिनेशन के लिए। Defence Master App पर आपको ये सारी क्लासेस यहाँ पर मिलेंगी। Indian polity, static general knowledge, daily news analysis, English, arithmetic maths, advance maths, general science, military aptitude, economy, practice question, SSB preparation and current affairs 2020। ये सारे कोर्सेज अगर आप एक्सेस करना चाहते हैं तो एक हमारा कंप्लीट एक्सेस का भी कोर्स है जिसमें ये सारी क्लासेस आपको मिल जाएँगी। एसएसबी प्रिपरेशन को छोड़कर रिटन एग्जामिनेशन की सारी क्लासेस मिल जाएँगी, तो आप उस कोर्स को भी यहाँ पर परचेज कर सकते हैं। अगर आप सेपरेटली किसी कोर्स को यहाँ पर परचेज करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी, आप वहाँ पर जाकर कोर्सेज को देख सकते हैं, ठीक है। जो भी मैंने ये रोड बनाने के बारे में यहाँ पर बात करी, तो इसमें एक और इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पर आता है न्यूज में, जिसको हम बोलते हैं बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो ये जो मानसरोवर वाला हमारा रूट है, ये काम यहाँ पर कौन कर रहा था? ये कर रहा था बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। तो इसके बारे में भी हम थोड़ा सा देख लेते हैं। The border road organisation develop करता है रोड नेटवर्क इंडिया की बॉर्डर एरियाज में, साथ ही साथ फ्रेंडली जो नेबरिंग कंट्रीज है वहाँ पर भी। केवल इंडिया में ही ये रोड डेवलप नहीं करते हैं, ये जो इंडिया की फ्रेंडली नेबरिंग कंट्रीज है वहाँ पर भी आपको रोड डेवलप करते हुए दिखाई देंगे, जिसमें अफगानिस्तान है, भूटान है, म्यांमार है एंड श्रीलंका में भी ये रोड डेवलप करते हुए आपको दिखाई देंगे। तो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन का जो फाउंडेशन हुआ था 1960 में हुआ था। इसका हेडक्वार्टर जो है ये न्यू दिल्ली में है। इसके फाउंडर जो थे वो जवाहरलाल नेहरू, हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री जो थे, उन्होंने इसका फाउंडेशन किया था।
ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है? तो ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत आता है पूरी तरीके से। अब ये कंप्लीटली लिखने के पीछे लॉजिक ये है क्योंकि पहले इसको जो फंड मिलता था ना, ये कहां से मिलता था? ये ministry of road transport and highway जो नितिन गडकरी साहब का डिपार्टमेंट है, वहां से इनको जो है वो फंड मिलता था। लेकिन अब ये क्योंकि कंप्लीटली डिफेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आ रही है तो वहीं पर आपको ये फंड मिलता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। तो ये थोड़ा सा बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के बारे में भी आपको ध्यान रखना है। अब यहां पर क्या है, जो TreatyofSugauli था इसको हमने 2 दिसंबर 1815 को साइन किया, ठीक है। मतलब दो तरीके से यहां पर साइन हुआ। एक तो यहां पर क्या है कि जो भी यहां पर अथॉरिटीज हैं उन्होंने यहां पर ऑफिशियली इसको साइन किया, और एक बार जब ये वॉर रुक गया तब भी किसी ट्रीटी के साथ कोई वॉर यहां पर खत्म होता है। तो बैटल फील्ड में ये जो ट्रीटी थी ये 1815 में यहां पर साइन कर दी गई थी, लेकिन ऑफिशियली इसको कब साइन किया गया था? ये 4 मार्च 1816 को यहां पर साइन किया गया था, ठीक है। तो ये चीज भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। और इस पर्टिकुलर वॉर को हम यहां पर क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं एंग्लो नेपालीज वॉर ऑफ 1814 से 16। दो साल करीब ये लड़ाई यहां पर चली और 1816 में फिर ये TreatyofSugauli यहां पर साइन हो गया। और इसके साथ ही फिर जो नेपाल वाला एरिया था और जो British India वाला एरिया था, इनके बीच में जो भी बॉर्डर्स थी उसको डिमार्केटेड यहां पर कर दिया गया। मतलब बॉर्डर यहां पर बता दी गई भाई कि नेपाल की बॉर्डर कौन सी है और British India की बॉर्डर यहां पर कौन सी है, ठीक है। उसके बाद अब ये जो पूरा का पूरा इवेंट है इसमें अब आपको एक चीज यहां पर समझनी है कि अगर हम हिस्ट्री में यहां पर जाते हैं तो यहां पर क्या है कि एक गवर्नर जनरल है जिनका नाम है लॉर्ड फ्रांसिस हेस्टिंग्स, जिनका टाइम पीरियड था 1813 से 1823, was the governor general of Bengal during the Anglo Gurkha war, ठीक है। तो एंग्लो गुरखा वॉर जो यहां पर हुआ था उस टाइम पीरियड पर बंगाल के गवर्नर जनरल जो थे वो यहां पर थे। ज्यादातर एरियाज जो थे वो इन्होंने अपने राज्यों में यहां पर मिला लिया था, मतलब British India का पार्ट यहां पर बना लिया था। लेकिन इसमें से ये एक सिख एम्पायर यहां पर आपको देखने को मिलेगा, एक ये राजपूत एम्पायर आपको देखने को मिलेगा, और ये नेपाल, मतलब नॉर्दर्न पार्ट में ये तीन बड़े किंगडम थे जिनके पास जो ब्रिटिशर्स थे उनका यहां पर एक्सेस नहीं था। राजपूत जो रूलर्स थे उनके साथ इन्होंने सब्सिडरी अलायंस यहां पर बनाना स्टार्ट कर दिया था, ठीक है, कि भाई हम आपके ऊपर अटैक नहीं करेंगे अगर आप हमारी आर्मी वगैरह का यहां पर ध्यान रखोगे। तो राजपूत के साथ इनका सब्सिडरी अलायंस जो है वो स्टार्ट हो गया था। अब ये लोग यहां पर क्या चाहते थे कि भाई जो सेंट्रल यहां पर एशियन कंट्रीज हैं, ठीक है, प्लस जो यहां पर आपको तिब्बत देखने को मिल रहा है, तो ब्रिटिशर्स ये चाहते थे कि भाई यहां पर इनके साथ व्यापार किया जाए। अब अगर हमको व्यापार करना है तो देखो नॉर्दर्न तरफ से तो सिख है यहाँ पर, तो ये कुछ देखने को नहीं मिला हमको, यहां से एक्सेस मिलेगा ही नहीं। नेपाल की तरफ से भी आपको एक्सेस देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो अब इन्होंने यहां पर यह सोचा कि सिख और नेपाल में से हम किसको यहां पर टारगेट बनाएं, तो इन्होंने टारगेट किसको बनाया, ये नेपाल को जो है वो यहां पर टारगेट बनाया। अब यहां पर एक किंगडम आपको और देखने को मिल रहा है जिसको हम अवध बोलते हैं या औध यहां पर कहा जाता है। तो इसके बीच में ये जो नीचे वाला रीजन यहां पर आपको देखने को मिल रहा है, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं तराई रीजन। तो इनके बीच में क्या था कि उस टाइम पर राजा वगैरह रूल करते थे, तो उनके बीच में कोई ना कोई छोटा मोटा बाउंड्री डिस्प्यूट होता था जिसके ऊपर ये लोग ज्यादा फोकस यहाँ पर नहीं करते थे, लेकिन ब्रिटिशर्स ने इसके ऊपर यहाँ पर फोकस किया और इस चीज को ध्यान में रखते हुए एंग्लो गुरखा वॉर यहाँ पर स्टार्ट हो गया, ठीक है। मतलब जो मेजर कॉज था एंग्लो गुरखा वॉर का वो क्या था, ये जो नेपाल और अवध वाला जो रीजन था इसके बीच में जो तराई रीजन आपको देखने को मिलेगा, इसके बीच में कुछ बाउंड्री डिस्प्यूट था, इस वजह से ये वॉर यहाँ पर स्टार्ट हुआ। आज के बारे में अगर हम बात करेंगे नेपाल के, तो आज का जो नेपाल है और उस टाइम पीरियड पर जो नेपाल था, तो हमारे कुछ स्टेट हैं जैसे ये हिमाचल प्रदेश हो गया, ठीक है, उत्तराखंड हो गया, इसके भी कुछ पार्ट जो थे वो नेपाल के कंट्रोल में आपको देखने को मिलेंगे। तो नेपाल एक बहुत बड़ा किंगडम उस टाइम पीरियड पर हुआ करता था। फिर उसके बाद अगर हम नेपाल के किंगडम के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पर एक राजा थे जिनका नाम था गिरवन युद्ध विक्रम शाह, लेकिन उनकी उम्र उस टाइम पीरियड पर केवल 16 साल थी, ठीक है। तो इनकी जगह पर इनके जो प्राइम मिनिस्टर थे जिनका नाम था भीमसेन थापा, ठीक है, ये मुख्तियार टर्म यूज किया जाता था प्राइम मिनिस्टर के लिए, और वो यहाँ पर डी फैक्टो रूलर थे। क्यों? क्योंकि राजा की उम्र बहुत कम थी और अगर एक्सपेंशन करना है, अपनी रणनीतियाँ आगे बढ़ानी है, तो एक कुशल राजा का होना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो डी फैक्टो रूलर कौन थे? वो भीमसेन थापा आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है, जो कि 1806 से 37 तक यहाँ पर रूलर भी थे। He had aggressively expanded the boundaries of the kingdom, ठीक है, और इन्होंने यहाँ पर क्या किया कि अपनी जो बाउंड्रीज थी वो यहाँ पर क्या कर दी, वो बहुत ज्यादा यहाँ पर बढ़ा दी। तो अगर हम यहाँ पर ऊपर की तरफ देखेंगे तो यहाँ पर आपको सतलुज रिवर देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको सिक्किम के पास तीस्ता रिवर यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो आप ये कह सकते हो कि पुराने टाइम पीरियड पर जो नेका, नेपाल का किंगडम था उसकी जो बाउंड्री थी वो सतलुज रिवर से तीस्ता रिवर तक आपको आती हुई दिखाई देती है, ठीक है। तो ये चीज आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। और जो भीमसेन थापा जी थे इन्होंने यहाँ पर क्या किया कि बहुत एग्रेसिवली यहाँ पर पार्टिसिपेशन किया और अपनी बाउंड्रीज को एक्सपेंड किया। अगर हम बात करते हैं कि वही जो मैंने आपको बताया कि area of Nepal before Anglo Nepalese war, तो यहाँ पर क्या देखने को मिलेगा कि ये सतलुज रिवर से लेकर वेस्ट में तीस्ता रिवर तक आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। और जनरल अमर सिंह थापा जो थे, जो यहाँ पर जिनको शहीद भी हो गए थे ये, ठीक है, लड़ाई लड़ते हुए, तो played leading role in the war, तो उन्होंने यहाँ पर बहुत बहादुरी से जो है वो लड़ाइयाँ लड़ी। और इनिशियल टाइम पीरियड पर जो ब्रिटिशर्स थे ना उनको बहुत प्रॉब्लम थी। इसका रीजन ये था क्योंकि अभी तक जो ब्रिटिशर्स ने यहाँ पर लड़ाई लड़ी वो बंगाल में थे, तो वहाँ पर क्या था कि खाली मैदान में उनको लड़ाई करने की आदत थी, लेकिन ये जो पूरा एरिया था ये हिली एरिया था, तो यहाँ पर इनको बड़ी प्रॉब्लम हुई। लेकिन क्योंकि उनके पास वेपन वगैरह बहुत अच्छे थे, इन्फेंट्री बहुत अच्छी थी, तो फाइनली उन्होंने यहाँ पर नेपाल के ऊपर अपना कंट्रोल जो है वो पा लिया। मतलब उनके साथ आप ये कह सकते हो कि थोड़ी सी एज इनको यहाँ पर मिल गई। उसके बाद जब इनको लगने लग गया कि भाई यार अब यहाँ पर कुछ नहीं हो पाएगा, ठीक है, जब ये नेपाल का किंगडम जो लगने लग गया कि हमारी हार यहाँ पर निश्चित है, तो दोनों जो यहाँ पर मिलिट्री कमांडर थे वो यहाँ पर मिले। कहाँ पर वो मिले? सुगौली। सुगौली एक विलेज है, ठीक है, कहाँ पर? चंपारण डिस्ट्रिक्ट में, जहाँ पर गांधी जी ने चंपारण सत्याग्रह 1917 में स्टार्ट किया था, तो वहाँ पर मिले, जो कि बिहार में आपको आता हुआ दिखाई देगा। वहाँ पर ये ट्रीटी साइन करी गई। और नेपाल ने यहाँ पर क्या कर लिया, क्योंकि उन्होंने अपनी हार स्वीकार कर ली थी और इसीलिए उन्होंने यहाँ पर ब्रिटिश जो रेजिडेंट हैं उनको यहाँ पर बोल दिया कि ठीक है, आप अपने जो भी ब्रिटिश हैं उनको यहाँ पर आप भेज दीजिएगा सब्सिडरी अलायंस के तहत, ठीक है, तो हम इस चीज को मान लेंगे। साथ ही साथ जो नेपाल है ना, नेपाल ने अपनी इस पूरे के पूरे वार, वॉर के बाद और ये जो TreatyofSugauli है इसके तहत आप ये कह सकते हो कि वन थर्ड टेरिटरी जो है वो उसकी यहाँ पर लॉस हो गई। जैसे अगर हम बात करेंगे तो जो गढ़वाल और कुमाऊं वाला इलाका है, ठीक है, वो भी इनको यहाँ पर छोड़ना पड़ गया, ठीक है। उसके बाद जो तराई रीजन वाला प्रॉब्लम यहाँ पर चल रहा था अवध के साथ, उसको भी यहाँ पर छोड़ना पड़ गया। और सिक्किम जो कि पार्ट था नेपाल किंगडम का, उसको भी यहाँ पर इसको छोड़ना पड़ गया। तो आप ये कह सकते हो कि इस ट्रीटी के बाद जो है करीब वन थर्ड जो यहाँ पर टेरिटरी थी नेपाल की वो यहाँ पर लॉस्ट हो गई। और जो नई बाउंड्री यहाँ पर आपको बताई गई वो क्या बताई गई, ये मेची रिवर आपको वेस्ट, सॉरी ईस्ट में यहाँ पर बताया गया और महाकाली रिवर जो है ये आपको वेस्ट में देखने को मिला। मतलब पहले जो मैंने अभी आपको सतलज रिवर बताया ये तो पहले की बात थी, लेकिन इस ट्रीटी के बाद जो यहाँ पर नेपाल की बाउंड्री हो गई वो कहाँ से कहाँ तक हो गई, वो महाकाली रिवर से लेकर केवल मेची रिवर तक आपको देखने को मिला। तो ये चीज आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर आपको ये गढ़वाल और ये कुमायूं आपको देखने को मिल रहा है और ये इस तरीके से पूरा का पूरा किंगडम जो था वो इनका यहाँ पर टूट गया। अब इस ट्रीटी में केवल इतनी चीज नहीं हुई थी, और भी बहुत सारी चीजें हुई थी। जैसे अगर हम बात करेंगे कि ब्रिटिश आर्मी ने जब नेपाल के साथ अपना एक रिलेशन बहुत अच्छा यहाँ पर बना लिया, तब इन्होंने क्या किया कि जो गुरखास थे, ठीक है, जैसे आज भी आपको पता है कि गोरखा राइफल्स हमारे इंडियन आर्मी में भी है और उनका इतिहास बहुत ही स्वर्णिम अक्षरों वाला है, मतलब बहुत अच्छी तरीके से उन्होंने अपनी सर्विसेज दी हैं, बहुत सारे अवार्ड्स वगैरह जीते हैं, बहुत सारे लोगों ने अपने देश के लिए शहादत यहाँ पर दी है। तो उनका यहाँ पर रिक्रूटमेंट जो है ब्रिटिश आर्मी में यहाँ पर होने लग गया। वर्ल्ड वॉर टू के दौरान टोटल ऑफ आप ये कह सकते हो कि two lakh fifty thousand two hundred eighty Gurkhas जो थे उन्होंने ब्रिटिश आर्मी में सर्व किया, बहुत सारे ब्रेवरी अवार्ड भी जीते, लेकिन कैजुअलिटीज भी आपको यहाँ पर देखने को मिली। अब मैं जो ये पूरा का पूरा रीजन आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, इसमें ये आप उत्तराखंड में देखोगे तो ये गढ़वाल डिवीजन है और ये कुमायूं डिवीजन आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इसमें जो ये छोटा सा पॉइंट है ना, ये यहाँ पर क्या है, ये काला पानी वाला इलाका है, जहाँ से पूरा का पूरा ये प्रॉब्लम यहाँ पर क्रिएट होती हुई आपको दिखाई दे रही है, ठीक है। मतलब ये जो पर्टिकुलर छोटा सा पार्ट आपको दिख रहा है ना, इसी पार्ट को लेकर, क्योंकि वो इंडिया ने अपने मैप में यहाँ पर शो किया है, ठीक है, according to TreatyofSugauli, तो जो आपका नेपाल है वो यहाँ पर क्या कर रहा है, इसको अपोज कर रहा है, ठीक है। अब उसके बाद आप ये कह सकते हैं कि ये पूरी की पूरी जो ट्रीटी थी वो एक ब्रिटिशर्स के लिए बहुत ही फेवरेबल ट्रीटी थी। इसका रीजन ये है क्योंकि नेपाल जो था वो ब्रिटिश राज का एक बहुत ही लॉयल फ्रेंड बन गया। गुरखास ने यहाँ पर ब्रिटिश इंडियन आर्मी को ज्वाइन किया बहुत ज्यादा नंबर्स में। और आप सभी को पता है कि 1857 का जो रिवॉल्ट था उस टाइम पीरियड पर जो गवर्नर जनरल थे उनका नाम क्या था, उनका नाम था लॉर्ड कैनिंग, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ कि नेपाल के राजा ने भी सपोर्ट किया, जिसकी वजह से जो मेरठ से हमारा 1857 का रिवॉल्ट स्टार्ट हुआ था ऑफिशियली, वैसे तो बैरकपुर से हुआ था क्योंकि मंगल पांडे जी ने पहले ही स्टार्ट कर दिया था, लेकिन नेपाल के राजा ने क्योंकि ब्रिटिशर्स का यहाँ पर सपोर्ट किया था इस वजह से ये लोग इसको आसानी से सप्रेस करने में जो है उनको सफलता मिल गई, ठीक है। और उसके बाद फिर इसकी वजह से सेंट्रल एशिया वगैरह का जो भी एक्सेस यहाँ पर था ट्रेड वगैरह के लिए, वो चीज भी यहाँ पर हुई। लेकिन इस चीज को ये ज्यादा दिन तक कंटिन्यू नहीं कर पाए क्योंकि पहले तो ये ट्रेड कंपनी थी लेकिन बाद में रूल भी करने लग गए, तो इसकी वजह से ज्यादा ट्रेड वगैरह इनका आगे नहीं बढ़ पाया। अब जब ये पूरा का पूरा इलाका अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो जो मैं आपको काली रिवर के बारे में बता रहा हूं, ठीक है, कि जो काली रिवर है अगर हम उसके बारे में यहाँ पर सोचते हैं तो जब उस टाइम पीरियड पर जो भी कार्टोग्राफिक जो भी एविडेंसेस हमको देखने को मिलते हैं, ज्यादा तो अवेलेबल नहीं है, तो यहाँ पर यह बोला जाता है कि भाई जो ब्रिटिशर्स थे ना उन्होंने काली रिवर जो थी ना उसका ओरिजिन जो है वो ये यहाँ पर बताया था कि भाई ये यहाँ पर ओरिजिन है। तो अगर आप यहाँ पर ये ओरिजिन देखेंगे तो आपको एक चीज समझ में आएगी कि ये वाला जो पूरा का पूरा पार्ट है ये किसका हो गया, ये प्यारे भारत का हो गया, क्योंकि रिवर तो बाउंड्री वही बताई गई है। लेकिन बाद का एक मैप है जिसमें ये बताया गया कि भाई बाद के मैप मैप में ये बोला जा रहा है कि ये जो रिवर है ना वो इस तरीके से निकलकर सामने आ रही है। तो अगर अब ये निकलकर इधर से सामने आ रही है तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो पूरा का पूरा इलाका है, ठीक है, वो कहां चला जाएगा, वो चला जाएगा आपका नेपाल के पास। तो नेपाल इस बेसिस पे यहाँ पर ये क्लेम कर रहा है। लेकिन इस चीज को समझने के लिए ना एक बहुत ही अच्छा एग्जांपल मैं आपको बता रहा हूं, इस चीज को आप ध्यान से सुनिएगा। आपने सुना होगा एक रिवर का नाम जिसका नाम है नाइल रिवर। तो नाइल रिवर क्या होते हैं कि देखिए कोई भी रिवर का ना कोई एक पर्टिकुलर पॉइंट नहीं होता जहां से वो ओरिजिनेट होती है, बहुत सारी स्ट्रीम होती हैं, वो स्ट्रीम आपस में जुड़ती हैं तो एक नदी का रूप यहां पर धारण करती हैं। जैसे अगर आप बात करेंगे तो यहां पर दो तरीके की रिवर होती हैं, एक तो विक्टोरिया लेक से यहां पर निकलती है, ठीक है, जो विक्टोरिया लेक है उससे यहां पर नाइल रिवर निकलती है, और जो दूसरा है एक है लेक टना। तो यहां पर व्हाइट नाइल जो है ये विक्टोरिया लेक से निकलती है, लेकिन लेक टना से ये ब्लू नाइल निकलती है, फिर दोनों आगे जाती है, मिलकर ये नाइल रिवर यहां पर कहलाती है, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है जिसके बारे में आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। और यही चीज जो मैंने आपको अभी यहां पर बताई लिम्पियाधुरा वगैरह के बारे में है ना, जो बाउंड्री के बारे में मैंने आपको बताया, तो ये चीज यहां पर आपके साथ डिस्कस करी जा रही है, यही इस डायग्राम में भी आप यहां पर देख सकते हैं।
उसके बाद ब्रिटिशर्स ने यहाँ पर एक्वायर किया था large territories in the Himalayas, जो भी आज आपको हिल स्टेशन देखने को मिलेंगे सिक्किम में, वेस्ट बंगाल में, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड। तो ये जो हिल स्टेशन वगैरह थे, क्योंकि उनको हिली एरिया यहाँ पर मिल गए थे, तो इस तरीके के हिल स्टेशन भी उन्होंने वहाँ पर डेवलप किए। TreatyofSugauli जो था ये एक मेन स्टे था ब्रिटिश रूल इन इंडिया का, और जो किंगडम ऑफ नेपाल था 130 साल तक ये इस तरीके की ट्रीटी थी, क्योंकि उस टाइम पीरियड पर राजा रजवाड़े यहाँ पर रूल करते थे, ठीक है, तो उनको इतना बाउंड्री वगैरह से कोई लेना देना होता नहीं था, है ना, कि कौन सी लाइन कहाँ से जा रही है, ये सब चीजें यहाँ पर उनके काम का नहीं होता था। लेकिन बाद में जब यहाँ पर डेमोक्रेसी स्टेब्लिश हुई तब उन्होंने लोगों ने यहाँ पर डिमांड करना स्टार्ट किया कि इस तरीके की प्रॉब्लम यहाँ पर निकलकर सामने आ रही है। फिर भारत भी जब आजाद हुआ तो 1950 में उसने इंडिया नेपाल एक treaty of peace and friendship यहाँ पर साइन हुई। तो ये जो था ये पूरा का पूरा डिस्प्यूट है जो इंडिया और नेपाल के बीच में यहाँ पर निकलकर सामने आ रहा है। तो एक्चुअली हम यहाँ पर कर ये सकते हैं कि भाई जो भी यहाँ पर एविडेंसेस हैं, जिस तरीके से भी आप यहाँ पर इन चीजों को पढ़ने वाले हो, समझने वाले हो, इनके ऊपर थोड़ा फोकस करने की आवश्यकता है, और जो भी यहाँ पर रिजल्ट हो, है ना, उस रिजल्ट के ऊपर आपको यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देना है। अगर हम उस रिजल्ट के ऊपर ध्यान नहीं देंगे तो हमारा जो नेबर है नेपाल, ठीक है, वो यहाँ पर क्या होगा, उसके साथ हमारे रिलेशन खराब होते हुए चले जाएँगे, जो आपको अभी भी यहाँ पर होते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो अगर इस चीज के ऊपर ऑन टाइम हम कोशिश करेंगे कि दोनों कंट्रीज मिलकर इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर लें, तो डेफिनेटली यहाँ पर रिजल्ट निकलेगा और दोनों कंट्रीज के लिए यहाँ पर अच्छा रहेगा, ठीक है। तो गाइज ये था एक छोटा सा डिस्कशन, ठीक है, जिसमें मैंने आपको TreatyofSugauli के बारे में बताया, या आपके SSB interview में भी पूछा जा सकता है, रिटन एग्जामिनेशन में भी क्वेश्चन आ सकते हैं, तो इनके बारे में भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, ठीक है। तो गाइज ये था आज का सेशन, मिलते हैं हमारी अगली क्लास में, तब तक keep smiling and keep preparing, लगे रहो, एग्जाम क्लियर करो। थैंक यू सो मच, जय हिंद।